ब्रेक के बाद आपका स्वागत है हविरबूमी टेक्सी ओपरेटर यूनिन के बीचों बीच खुदाई किये जाने के जलते टेक्सी ओपरेटरों ने रोज चताया है S.D.M. चिरिण जिलान ने टेक्सी ऑपरेटरों की मांग पर जल समस्यों को हल करने का आशवाशन दिया हमिरपूर भीर भूमी टेक्सी ऑपरेटर यूनिन की बीचों बीच खुदाई की जायने के चलते टेक्सी ऑपरेटरों ने रोश जिताया है टेकسी आपरेटरों ने इस तरह रात के अंधेरी में खुदाएक की जाने पर गहरा रोश चिताया और बाद में बाजार में जिला परशासन गिलाब नारे वाजी की बाद में टेक्सी ओपरेटरों ने एस्टेम हमिरपूर से मुलाकात की और ग्यापन सौम कर समस्या को हल करने की मांग की एस्टेम चिरंजीला ने टेक्सी ओपरेटरों की मांग पर जल्द समस्या को हल करने का आशवाशन दिया बस अड़े के बाहर टैक्सी स्टेंड के बीच नाली खोदनी के कारण टैक्सियों को निकालने में दिक्कते पेश आ रही है क्योंकि टैक्सी स्टेंड का रास्ता बंद हो गया है जिसके जलते टैक्सियां गंतब्य अस्थान पर नहीं जा पा रही है टेक्सी उप्रेटरों ने जिला पर्शासन से टेक्सी स्टेंड की अंदर खोदी गई नाली को ठीग करने की गुहार लगाई है ताकि टेक्सी उप्रेटरों का काम परभाबित ना हो सके टेक्सी ऑप्रेटर यूनिन के परदान भिजी कुमार ने बताया कि बारिश के बीच गत रात को करीब नौ बजे टेक्सी स्टेंड की खुदाई करवाई है उन्होंने पर ससन से मांग की है कि इस मस्या का हल जल्द किया जाए और रात को तकरीबन नौ बजे के करीब बारिश का फाइदा उड़ाते हुए ये सूरेज स्वीट्स वालों ने यहां पे जेसी भी दोरा ख़दवाई करवाई है और हमारी गाड़ियं जो है यहां से आगे नहीं जा रही है जबकि इस जगह के लिए माननी है हाई गोर्ड में स्टे चला हुआ है तो इन्होंने रात के अंधेरे में ये काम किया हुआ है तो हम इस कारे के लिए इनकी गोर निंदा करते हैं और परशासन से मांग करते हैं कि हमें उचित इंसाब्द लेया जाए तक्सी ऑपरेटल ने बताया कि टक्सी स्टेंड के पास एक दुकानदार ने JCB लगा कर टेक्सी स्टेंड की रास्ते को बंद करवा दिया है उन्होंने कहा कि दुकानदार अतिक्रमन करने में जुटा है जिस पर परशाशन को उजित करेवाई करनी चाहिए अपना सेटर लगाकर दोना तरफ सेटर लगा लिए हैं और जब से इनने अपनी दुकाने लिए वो सभी अपनी मनमर्जी से कार्या कर रहे हैं लेकिन परशाशन आंखे मूद कर इनका तमासा देख रहा है जबकि इनको जो रेंट पे दी गई है वो इनको अंदर दी हुई है लेकिन यह अभी सही एक रोच्मेंट करना सुरू कर दी है आने वाले टाइम में यहां पर फिर जगह की सोटेज होगी और इसका खुद जिम्मेबार पर सासन होगा क्योंकि यह सारे दुकानदार जो पूरे बार के बार बैठे हुए है और दुकान के अंदर कोई भी नहीं हमने इसकी कारवाई के लिए हम डीसी साब को भी बेदन करते हैं एसडिम्म साब को भी जिनोंने इनको अबंटित की यह जगह की वो मौक का भी देखें और क्या वो जिस प्रकारशन को जगह अबंटित की है वो उसी जगह से यहां पर अपना निर्वा कर रहे हैं या उसी जगह पे बैठे हैं या बार बैठे हैं इसको कोई प्रसासन का को का रास्ता बंद कर दिया गया है SGM चिनजीला ने कहा कि उसको जल से जल खुलवा दिया जाए भी जो लेंड है ये poverty की लेंड है इसको डवल करने का प्राफदान है चुमिक रात्री को बारिशो हो रही थी इसलिए ओ ज्वो रास्ता ऐनका टैक्सीओं न को बंद करने के लिए नहीं किया गया था बल्कि वो पानी की निकासी के लिए बनायगा टता कि दुआने पानी नजया